मैं हूँ प्रप्चोत कौर और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट सैफ अली खान की बेटी सारा अली खान बहुत चल्ट बॉलिवुड में अपने डेब्यू को लेकर तयार है लेकिन अभी बेटी का डेब्यू कनफर्म ही हुआ था कि अब ये सुनने में आ रहा है कि सैफ अली खान के छोटे नवाब जादे इब्राहम खान भी बॉलिवुड में अपना डेब्यू कर सकते हैं अमरीता सिंग और सेफ अली खान के बेटे इबराम खान अभी 16 साल के हैं लेकिन उनके पास अब ओफर्स की कोई कमी नहीं है। रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार सेफ के बेटे इबराम खान अब छोटे परदे पर दिख सकते हैं। उन्हें एक एड में काम करने का ओफर मिला है। एक सूटिंग कमपनी ने उन्हें ओफर दिया है। बता दू कि इबराहिम के गुड लुक्स और चार्मिंग परसनालिटी के कारण उन्हें इन दिनों काफी ओफर्स आ रहे हैं। सेफ लिखान ने तो बताया ही है कि कुछ दिन पहले ही उनके बेटे ने इस बात की जानकारी दी थी। कुछ दिनों पहले जब सेफ से इबराहम मिलने पहुँचे थे तो हर कोई बस सारा की फिल्मी डेब्यू के बात कर रहा था। तब मौका देखकर इबराहम ने भी बताया कि उन्हें भी एक ओफर आया है। लेकिन वो किसी फिल्म का नहीं है बलकि एक एड का है। हाला कि उनके बेटे को अभी तक कभी सूट पहने हुए देखा नहीं गया है। वैसे आप में से कम लोगों को पता होगा कि सैफ की फिल्म टशन में उनके बेटे ने काम किया था। जी हाँ टशन फिल्म में उन्होंने सैफ के बच्पन का रो प्ले किया था। जब पूरा परिवार ही फिल्मों से तालुक रखता हो तो ऐसे में इब्राहिम कैसे पीछे चूट सकते हैं। अब उनकी बड़ी बहन को ही ले लीजिए, वो अब बॉलिवोड के लिए तयार हो चुकी है। सारा की पहली फिल्म सुशान सिंग राजपूत के साथ होने वाली है। फिलाल आपको ये खबरो कैसी लगी कि सैफ अलिखान के नवाबजादे अब इब्राहम भी हमें चोटे परदे पर अपना कमाल दिखाते होई नजर आएंगे। मुझे कामेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा। इस वीडियो में बस इतना ही बॉल इवोर और टेलेविजिन की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए। देखते रहे ये फिल्मी बीट।